हाय गाइस, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप लोग? आए हो खुश है, मज़े में हैं। अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग भी ठीक है। तो आज मैं आपके साथ शेयर करती हूँ Mutton Nihari Recipe. तो चलिए किचन में और हम बनाते हैं Mutton Nihari. ये मैंने टू के जी मटन लिया है, इसे अच्छी तरह वॉश करके मैंने अब मैंने ली है थ्री स्मॉल साइज़ ऑनियन लिए, इसको मैंने अच्छी तरह चॉप कर लिया है। इसको हम अच्छी तरह कट करेंगे। ये देखिए, ये मैं इसको कट कर लेती हूँ। अब मैंने लिया है वन कप रिफाइंड और वन कप रिफाइंड में मैं इस ऑनियन को अच्छी तरह गोल्डन होने तक फ्राई करूँगी। तो हम इसको डालते हैं रिफाइंड में और हम इसको अच्छी तरह से फ्राई करते हैं। ये देखिए, इसको मैं हाई फ्लेम पे मैं इसको फ्राई करूँगी। तो हाई फ्लेम पे फ्राई करेंगे हम इसे। और ये देखिए मेरी गोल्डन कलर आ गया। अब हम इसे एक प्लेट में ट्रांसफ़र करेंगे ठंडा होने तक और फिर उसका हम पेस्ट बना लेंगे। ये देखिए, मैं उस रिफाइंड में मैंने अपने सारे मटन के पीसेस ट्रांसफ़र कर दिए। अब मैं अच्छी तरह मिक्स करूँगी। अच्छा, कढ़ाई में मेरा मटन नहीं गलेगा तो मैं प्रेशर कुकर में भी इसको कम से कम तीन से चार विसल आने तक इसको पकाऊंगी। तो अभी मैं इसको पहले अच्छी तरह कढ़ाई में भून लेती हूँ। अब मैंने इसमें डाला है डेढ़ स्पून अदरक का पेस्ट एंड डेढ़ स्पून लहसुन का पेस्ट मैंने इसमें ऐड किया है। ठीक है, वन एंड हाफ अदरक का एंड वन एंड हाफ लहसुन का पेस्ट। तो इसको मैं ऐड करके इसको मैं अच्छी तरह फाइव मिनट तक भूनेंगे जब तक इसका पूरा पानी नहीं सूख जाता है। इसको फुल फ्लेम पे हम इसे भूनेंगे। अब मैंने डाला है इसमें नहारी मसाले का। मैं आपको होममेड नहारी मसाला भी बताऊंगी। अभी मैंने शान का नहारी मसाला इसमें ऐड किया है वन पैकेट। तो मैं इसमें अच्छी तरह, अगर आपको ज़्यादा स्पाइसी चाहिए तो वन एंड हाफ आप इसमें यूज़ कर सकते हैं, बट मैंने इसमें वन वन पैकेट यूज़ किया था। तो इसको हम अच्छी तरह भून लेंगे। आप टेस्ट कर लीजिए, अगर आपको स्पाइसी पसंद है तो आप उसमें थोड़ा ज़्यादा ऐड कर सकते हैं। तो ये देखिए, मैंने इसको अच्छी तरह भून लिया है हाई फ्लेम पे। और हम इसको हाई फ्लेम पे करके एक मैंने स्मॉल साइज़ का टमाटर का पेस्ट बनाया है और वो भी मैं इसमें ऐड करूँगी। तो मैंने एक स्मॉल साइज़ का टमाटर का पेस्ट बना के वो मैंने इसमें ऐड करती हूँ। ये देखिए, मैंने इसे अब मैं इसको हाई फ्लेम पे अच्छी तरह हम इसको भूनेंगे कि इसका जो ऑयल है वो सेपरेट हो जाए। अब हाई फ्लेम को इसको हम छोड़ देंगे ऐसी भूनने के लिए। उसके बाद मैंने जो हमारा अच्छी तरह भुन गया था, मैंने इसे कुकर में ट्रांसफ़र किया है और वही फोर विसल आने तक मैंने इसे देखा है कि मेरा जो मटन है अच्छी तरह से कुक हो गया है। अब मैं इसमें जो मैंने ऑनियन लिया था फ्राई करके उसका मैंने पेस्ट बनाया, वो मैं इसमें ऐड कर दूँगी। ऐड करने के बाद ये देखिए मैंने इसमें ऐड किया है और इसको हम हाई फ्लेम पे पकाएंगे। अच्छा, कुछ लोग इसमें आटा डालते हैं, बट मैं इसमें चने का पाउडर डालती हूँ। तो आप इसमें टू टेबल स्पून या थ्री टेबल स्पून चने का पाउडर ऐड कर दीजिए। और अगर आप चाहें तो इसमें आटा भी ऐड कर सकते हैं, बट मैं चने का पाउडर या भुना हुआ बेसन आप ये सब इसमें ऐड कर सकते हैं। मैंने इसमें किया है चना पाउडर, तो वो ज़्यादा अच्छा लगता है आटे से, मतलब मुझे लगता है। मैं आपको रिकमेंड करूँगी कि आप चने का पेस्ट बना के डालिए तो वो ज़्यादा अच्छा लगेगा। जो हमारे भुने वाले चने होते हैं ना, भुने हुए चने पक जो जो चने होते हैं भुने वाले, उन्हें।
तो उनका जो ऊपर का कवर होता है वो हटा के और उनके जो येलो पार्ट होता है उनको अच्छी तरह आप मिक्सी में सूखा पाउडर बना लीजिए। और ये देखिए मैंने इसमें ऐड किया है और मेरी नहारी कंप्लीट है और मैंने इसमें धनिया की पत्ती से गार्निशिंग की है और बहुत अच्छा टेस्ट हुआ था, यमी हो रही थी, मैंने टेस्ट करके देखा बहुत अच्छी। तो ये देखिए हमारी Mutton Nihari तैयार है। अब इसे मैं टू मिनट्स के लिए एक अच्छा सा बॉयल आने दूंगी और ये देखिए हमारी Mutton Nihari कंप्लीट है। अगर आपको मेरी वीडियोस पसंद आ रही हैं तो प्लीज़ मेरी वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और प्लीज़ प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। ऐसे ही मज़ेदार वीडियोस मैं आपके साथ लाती रहूँगी। और बस आपको अगर कुछ और अच्छी मुझसे रेसिपीज़ आपकी, मैं क्या रेसिपीज़ आपके लिए बनाऊं तो प्लीज़ मुझे कमेंट कीजिएगा, तो मैं ऐसी सारी मज़ेदार रेसिपीज़ आपके लिए बनाऊंगी और मैं शेयर करूंगी। आप इसे खाइए नान के साथ, मतलब राइस के साथ बहुत टेस्टी लगते हैं।